तो चलिए हम सेशन को स्टार्ट करते हैं और पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि किसने रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण किया है? सुनीत शर्मा, राजीव चौधरी, दिनेश शर्मा या फिर विनोद कुमार यादव। अभी हाल ही में नए अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के तौर पे पदभार ग्रहण किया है रेलवे बोर्ड का, वह कौन है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा सुनीत शर्मा। याद रखिएगा, सुनीत शर्मा ने रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ के रूप में पदभार ग्रहण कर लिया है और इससे पहले वह पूर्वी रेलवे के महाप्रबंधक यानी कि जनरल मैनेजर के रूप में कार्यरत थे। और इन्होंने जिसका स्थान ग्रहण किया है, जिसका स्थान इन्होंने लिया है, वह है विनोद कुमार यादव। यानी विनोद कुमार यादव इसके पहले थे और उनका स्थान लिया है सुनीत शर्मा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बना है? मुकेश अंबानी, झोंग सानसान, जैक मा या लक्ष्मी मित्तल। ब्लूमबर्ग जो बिलियनियर्स इंडेक्स है उसके अकॉर्डिंग एशिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन बना है? तो आप सबको पता है कि एशिया के सबसे धनी व्यक्ति जो थे वो मुकेश अंबानी थे, लेकिन हाल में जो इंडेक्स आया है उसके अकॉर्डिंग झोंग सानसान जो हैं एशिया के सबसे धनी व्यक्ति बन गए हैं। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? चीन के हैं। और आपको मैं बता दूं कि चीन की सबसे बड़ी पे कंपनी जो है नोंगफू स्प्रिंग, उसके संस्थापक और अध्यक्ष हैं। और ये जो नोंगफू स्प्रिंग कंपनी है ये बोतल बंद पानी प्रदान करती है। और जो ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स जो जारी किया गया इसमें 500 सबसे धनी लोगों की सूची जारी की गई है और इस सूचकांक के अनुसार जो है एशिया के सबसे धनी व्यक्ति बन गए हैं झोंग सानसान और दूसरे स्थान पे हैं मुकेश अंबानी। और अगर हम पूरे विश्व की बात करें तो पहले स्थान पे जो है अमेजोन के संस्थापक जेफ बेजोस हैं, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति। दूसरे स्थान पे हैं टेस्ला और स्पेस एक्स के एलन मस्क और तीसरे स्थान पे हैं माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स। अब देखिए मैं आपको बता दूं, इस सूचकांक की जो शुरुआत हुई थी, इस इंडेक्स की जो शुरुआत की गई थी वह 2012 में किया गया था। ठीक है, और उस वक्त इसमें सिर्फ 20 सबसे अमीर व्यक्तियों की रैंकिंग, रैंकिंग जो थी उसको ट्रैक किया जाता था, लेकिन अब इसमें दुनिया के 500 सबसे अमीर लोगों को ट्रैक किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, भारत के सबसे युवा मेयर कौन है? अब देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि इस तरह के प्रश्न आपको बहुत बार एग्जामिनेशन में देखने को मिल जाता है, पहली बार जो होता है घटित होता है वैसे क्वेश्चंस। तो यहाँ पे अगर हम देखें भारत की सबसे युवा मेयर जो बनी है वो बनी है आर्या राजेंद्रन। ठीक है, केरल की आर्या राजेंद्रन भारत की सबसे युवा मेयर बन गई हैं और इनकी उम्र की अगर हम बात करते हैं तो सिर्फ 21 वर्ष की ये हैं। ठीक है, और यह तिरुवनंतपुरम शहर की मेयर के रूप में शपथ इन्होंने लिया है। अगर हम कुछ पॉइंट की यहाँ पे बात करते हैं तो आर्या राजेंद्रन सीपीएम के नेतृत्व नेतृत्व वाले लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट से संबंधित हैं और ये जो बनी है कहाँ की, तिरुवनंतपुरम शहर का मेयर बनी है और 100 सदस्यीय परिषद में जो कुल अंठानवे मत जो पड़े थे उसमें से इन्होंने चौवन वोट हासिल किए हैं। और आपको मैं बता दूं कि इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को पाँच सौ उनचास मतों से हराया था। और तिरुवनंतपुरम के ऑल सेंट्स कॉलेज में बीएससी मैथ द्वितीय वर्ष की ये छात्रा हैं। अगर हम बात करते हैं यहाँ की कुछ चीज़ों के बारे में तो यह बच्चों का एक बाल संगम का संगठन है जिसमें लगभग 10 लाख सदस्य हैं। केरल राज्य में इसकी बीस हजार इकाइयां हैं और इस संगठन ने अपना संचालन जो वर्ष है 1983 में शुरू किया था। बाल संगम याद रखिएगा। अगर हम बात करते हैं केरल के बारे में तो केरल का कैपिटल आप सबको पता है कहाँ पे है, तो है आपका तिरुवनंतपुरम। और इसकी स्थापना की अगर हम बात करें तो 1 नवंबर 1956 का इसका स्थापना है, ठीक है। और यहाँ पे नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट जो है वो 14 है और वर्तमान में यहाँ पे जो गवर्नर है वो है आरिफ मोहम्मद खान और पिनाराई विजयन जो है यहाँ के सीएम है। अगर यहाँ पे हम विधानसभा की बात करें तो 141 सीट है, राज्यसभा में 9 सीट है और लोकसभा में यहाँ पे 20 सीट्स है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से किस देश ने सम्मानित किया है? बहुत जबरदस्त प्रश्न है। फ्रांस, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या जर्मनी। तो आपको मैं बता दूं कि अमेरिका ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित करने की घोषणा की थी, है ना। और ये पुरस्कार जो है अमेरिका के द्वारा दिया गया और मोदी को यह पुरस्कार दोनों देशों की जो रणनीतिक साझेदारी है उसको बढ़ाने और भारत को वैश्विक शक्ति के रूप में उभरने के लिए जो उनका नेतृत्व है उसके लिए प्रदान किया गया है। और ये जो पुरस्कार है वो अमेरिका के राष्ट्रपति की ओर से दिया गया है। आपको मैं बता दूं कि अमेरिका में भारतीय राजदूत जो है तरनजीत सिंह संधू, याद रखिएगा हमारे देश की तरफ से जो नेतृत्व करते हैं एज ए राजदूत अमेरिका में वो कौन है? तरनजीत सिंह संधू। और इन्होंने ही प्रधानमंत्री मोदी की ओर से यह पुरस्कार व्हाइट हाउस से प्राप्त किया है। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अलावे ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को भी लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आपको जैसा कि पता है कि पिछले कुछ समय से और अगर देखा जाए तो भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के जो संबंध हैं वो अमेरिका से काफ़ी मधुर बने हैं और इन देशों के बीच सहयोग जो है उसमें काफ़ी वृद्धि हुई है और इसी की वजह से इन तीनों देशों को यहाँ से बहुत सारे चीज़ों में एक्सपोर्ट करने का भी मौका मिला और ये लीजन ऑफ मेरिट पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। और अगर हम बात करते हैं 2014 के बाद प्रधानमंत्री मोदी को प्रदान किए गए जो वैश्विक पुरस्कार है उसके बारे में, तो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे परीक्षाओं की दृष्टि से। तो पहला अगर हम बात करें तो आमिर अमानुल्लाह खान अवार्ड से सम्मानित किया गया था, जो कि अफगानिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। Order of King Abdul Aziz Shah से इनको सम्मानित किया गया था, जो कि सऊदी अरब का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। Grand Collar of the State of Palestine, जो कि फिलिस्तीन द्वारा विदेशी गणमान्य व्यक्तियों को दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है, उससे भी इन्हों, इनको सम्मानित किया गया है। सियोल शांति पुरस्कार, जो कि दक्षिण कोरिया की सियोल पीस प्राइज फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया गया। चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड, जो कि संयुक्त राष्ट्र का सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान है और यह पुरस्कार संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा प्रदान किया जाता है। और एक ऑर्डर ऑफ जायद से भी इनको सम्मानित किया गया, जो कि संयुक्त अरब अमीरात को जो है वहाँ का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इन सभी प्रमुख जो सम्मान है उससे हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया जा चुका है। अब चलते हैं अगला प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न कहता है कि हिमाचल प्रदेश में बागवानी के लिए एशियाई विकास बैंक में जो ऋण अभी स्वीकृत की गई है, जो मिलेगी वो कितना मिलेगा? Twenty million dollar, ten million dollar, thirteen million dollar या फिर सेवनटीन मिलियन डॉलर। कितना लोन जो है, कितना ऋण जो है एशियाई विकास बैंक हिमाचल प्रदेश में बागवानी के लिए देगा? तो यहाँ पे जो सही आंसर जो रहेगा वो आपका क्या रहेगा? तो वो आपका रहेगा कौन सा? टेन मिलियन डॉलर, ठीक है, ऑप्शन बी। एशियाई विकास बैंक, ठीक है, एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक जो कहते हैं, उसके द्वारा हिमाचल प्रदेश में परियोजनाओं के लिए भारत के साथ एक ऋण समझौता किया गया है और इसके अंतर्गत हिमाचल प्रदेश में बागवानी के विस्तार के लिए एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया गया। आपको मैं बता दूं कि एशियाई विकास बैंक के द्वारा हिमाचल प्रदेश में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए 10 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया गया है और ये जो ऋण परियोजना है उसके लिए डिजाइनिंग क्षमता निर्माण और जो पायलटिंग गतिविधि है उसमें मदद करेगा। इसका मेन मोटिव है हिमाचल प्रदेश में बागवानी उत्पादन और कृषि घरेलू आय का विस्तार करना। आपको मैं बता दूं, इसके साथ साथ भारत और एशियाई विकास बैंक ने असम में 120 मेगावाट जल विद्युत संयंत्र के निर्माण के लिए 231 मिलियन डॉलर के ऋण हस्ताक्षर किए हैं। याद रखिएगा, टेन डॉलर का बागवानी के लिए हिमाचल प्रदेश में हुआ है और जल विद्युत संयंत्र के निर्माण के लिए 231 मिलियन डॉलर का जो ऋण हस्ताक्षर किया है एडीबी ने, वो असम के साथ किया है। अगर एशियाई विकास बैंक के बारे में बात करते हैं तो यह एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसका उद्देश्य है एशिया में सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना। अगर इसकी स्थापना की बात करते हैं तो 1966 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। इसका मुख्यालय जो है मनीला फिलीपींस में है और इसमें जो कुल सदस्य हैं उसकी संख्या है 68, यानी कि अड़ता सिक्सटी एट है, अड़सठ है, जिसमें कि 48 एशिया और प्रशांत क्षेत्र के हैं, जबकि उन्नीस अन्य क्षेत्र हैं, ठीक है, उन्नीस जो है और दूसरे क्षेत्र के हैं। एडीबी का मुख्य उद्देश्य जो है वो क्या है? सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए ऋण, तकनीकी सहायता, अनुदान और इक्विटी निवेश प्रदान करना और इसमें जो सदस्य हैं उनकी भागीदारी में भी सहायता करना। अगर हम एडीबी की बात करते हैं तो एडीबी के जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो जापान के हैं और उनका क्या नाम है? मात्सुगो आसकावा। अगर हम यहाँ पे थोड़ी चीज़ें और देख लेते हैं जैसे कि हिमाचल प्रदेश के बारे में, तो हिमाचल प्रदेश जो है इसका कैपिटल है शिमला और दूसरी कैपिटल जो है वो है धर्मशाला। सबसे बड़ा शहर है शिमला और सबसे बड़ी बात जो है याद रखिएगा, इसका गठन जो हुआ था वह 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ था और यहाँ पे वर्तमान में जो राज्यपाल हैं वो बंडारू दत्तात्रेय हैं और मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर। और अभी एनटीपीसी में देखा जाए तो बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, जैसे कि विधानसभा में कितनी सीटें हैं, राज्यसभा में सीटें कितनी हैं। तो विधानसभा में सीटें जो हिमाचल प्रदेश में है वो 68 है और राज्यसभा में तीन है और लोकसभा में चार है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व ब्रेल दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है चार जनवरी को। चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये जो है पहला ब्रेल दिवस है और इसके लिए संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा 6 नवंबर 2018 को प्रस्ताव पारित किया गया था। आपको पता होना चाहिए कि 4 जनवरी को ही ब्रेल दिवस क्यों मनाया जाता है। तो ब्रेल लिपि के जो आविष्कारक हैं लुइस ब्रेल, इनका जन्म दिवस है 4 जनवरी को, इसी वजह से इसे 4 जनवरी को मनाया जाता है। और संयुक्त राष्ट्र के आंकड़ों को अगर हम देखें तो विश्व भर में लगभग उनचालीस मिलियन लोग जो हैं वह देख नहीं सकते, जबकि दो सौ तिरपन मिलियन लोग जो हैं उसमें कोई ना कोई दृष्टि विकार जरूर है। विश्व ब्रेल दिवस का उद्देश्य है दृष्टिबाधित लोगों के अधिकार उन्हें प्रदान करना तथा ब्रेल लिपि को बढ़ावा देना। अगर हम थोड़ी बात करते हैं लुइस ब्रेल के बारे में, ब्रेल के बारे में, तो इनका जन्म जो हुआ था वो 4 जनवरी 1809 को हुआ था। कब हुआ था? 4 जनवरी 1809 को हुआ था और फ्रांस के कुपोरे में हुआ था। उन्हें दृष्टिबाधित लोगों के लिए ब्रेल लिपि का आविष्कार करने के लिए जाना जाता है। देखिए, इनके साथ एक वाकया हुआ था कि बचपन में एक दुर्घटना के कारण इनकी जो दोनों आंख है उसकी रोशनी चली गई थी और 1821 में ब्रेल को फ्रांसीसी सेना के चार्ल्स बेवियर के सैन्य संचार के प्रणाली के बारे में ज्ञात हुआ और इस प्रणाली में भी डॉट्स का उपयोग किया जाता था। और चार्ल्स बेवियर का एक कोई काफ़ी जटिल हुआ करता था कोड जो था, इस वजह से वो समझने में इनको कठिनाई हुई थी। लेकिन इसके बाद अपनी लिपि पर इन्होंने कार्य शुरू किया और 1824 तक लुइस ब्रेल ने अपनी लिपि को लगभग तैयार कर लिया था। और उस समय इनकी जो उम्र थी वो मात्र पंद्रह वर्ष के थी, यानी कि पंद्रह वर्ष की आयु तक इन्होंने लिपि को लगभग तैयार कर लिया था। और लुइस ब्रेल की जो लिपि थी वो काफ़ी सरल थी। अगर हम फ्रांस की बात करते हैं तो फ्रांस का कैपिटल जो है आप सबको पता है कहाँ पे है, पेरिस में है, है ना। और एक चीज़ और मैं बता दूं, यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो चलता है यूरो। और एक और चीज़ जो आपको नोट करनी चाहिए, जिस तरह से हमारे देश में संसद जो है वहाँ पे राज्यसभा और लोकसभा होता है, जो कि हम कहते हैं अपर हाउस को क्या कहते हैं राज्यसभा, और लोअर हाउस को कहते हैं लोकसभा। उसी तरह से वहाँ पे जो उच्च सदन है उसको सीनेट बोला जाता है और निम्न सदन को राष्ट्रीय परिषद बोला जाता है, ठीक है। और राष्ट्रपति जो है एमानुएल मैक्रोन है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है आईयूसी का पूर्ण स्वरूप क्या होगा जो हाल ही में खबरों में रहा। आईयूसी स्टैंड फॉर what, ये आपसे पूछा गया। तो मैं आपको बता दूं इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा इंटरकनेक्ट यूजेज चार्जेज। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी ट्राई के अनुसार इंटरकनेक्ट उपयोग शुल्क जो है यानी आईयूसी, इसको 1 जनवरी 2021 से शून्य कर दिया गया है। और आपको पता है कि अगर आप जियो यूज करते थे तो अभी हम लोगों को क्या होता था कि अदर नेटवर्क में बात करने में जो चार्जेज लगते थे वो भी अब फ्री हो गया है और इसी कारण से हो पाया है। आईयूसी शुल्क का भुगतान जो है दूरसंचार कंपनी द्वारा अपने नेटवर्क से विभिन्न सेवा प्रदाताओं के लिए किए गए प्रत्येक कॉल के लिए किया जाता है। और इस कदम से पहले दूरसंचार कंपनियां जो थी वो आईयूसी के रूप में प्रति मिनट छः पैसे का भुगतान कर रही थी और इसी वजह से हमें भी चार्ज देने होते थे, लेकिन अब वो खत्म हो गया है। और अगर हम ट्राई के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 20 फरवरी 1997 को, ठीक है। 1997 की इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो है आपका नई दिल्ली, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि किस देश ने टैम्पोन टैक्स को समाप्त कर दिया है? कौन सा वो देश है जहां पे टैम्पोन टैक्स को समाप्त किया गया है? तो आपको मैं बता दूं कि ब्रिटेन ने मासिक धर्म उत्पाद पे जो टैक्स लगाता था उसको कहा जाता था टैम्पोन टैक्स और इसे समाप्त कर दिया है। ब्रिटेन ने मासिक धर्म उत्पादों पर लगने वाले पाँच प्रतिशत वैट जो है उसको खत्म कर दिया गया है और इसे टैम्पोन टैक्स के रूप में जाना जाता है। इसका मतलब है कि अब ब्रिटेन में मासिक धर्म उत्पाद पर कोई वैट नहीं लगेगा। अगर हम बात करते हैं ब्रिटेन के बारे में तो इसका कैपिटल लंदन और यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो पाउंड स्टर्लिंग चलता है और जो यहाँ पे प्रधानमंत्री हैं वो हैं बोरिस जॉनसन।
अगला प्रश्न है कि सोमा मंडल ने किस संगठन की प्रथम महिला अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला है? तो यहाँ पे आपको मैं बता दूं इसका जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ये रहेगा आपका सेल, यानी कि Steel authority of India limited. Soma Mandal ने steel authority of India limited के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है और यह पद संभालने वाली यह पहली महिला बन गई हैं। इससे पहले वह सेल के निदेशक वाणिज्यिक थी और सेल ज्वाइन करने से पहले वह नेशनल एल्युमिनियम कंपनी लिमिटेड यानी नालको में निदेशक वाणिज्यिक के पद पर रह चुकी हैं। अगर हम सीईओ की बात करते हैं तो ये तो आपको पता चल गया सोमा मंडल हैं। और अगर हम बात करते हैं सेल के बारे में तो सेल का जो हेड क्वार्टर है वो न्यू दिल्ली है और इसका जो स्थापना हुआ था वो हुआ था 19 जनवरी 1954। और अगर हम बात करते हैं इसमें ऑनरशिप की तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इसमें जो शेयर है वो 74.9% है, यानी कि इसमें जो 74.9% जो है शेयर वो किसकी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि वर्ष 2020 के राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? तो मैं आपको बता दूं कि प्रतिष्ठित ता-, राष्ट्रीय तानसेन सम्मान जो है एक संगीत पुरस्कार है जो हिंदुस्तानी संगीत के प्रतिपादकों को दिया जाता है। और 2020 के लिए जो तानसेन सम्मान से सम्मानित किया गया है वो किसे किया गया है? वो किया गया है पंडित सतीश व्यास को। और आपको मैं बता दूं ये संतूर वादक हैं और 2004 में पंडित शिव कुमार शर्मा को दिया गया था और ये भी संतूर वादक हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि 2019 में राष्ट्रीय तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया तो पंडित विद्याधर व्यास को दिया गया और ये भारतीय हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक हैं। इसमें 2 लाख रुपए की टैक्स मुक्त पुरस्कार राशि दी जाती है, साथ ही साथ सम्मान पट्टिका दिया जाता है, शॉल दिया जाता है और श्रीफल दिया जाता है। और मैं आपको बता दूं कि पंडित सतीश व्यास जो हैं इनको 2003 में पद्मश्री और 2010 में गंधर्व सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो आपके लिए क्वेश्चन है कि जो राष्ट्रीय तानसेन सम्मान पुरस्कार जो दिया जाता है वह कौन से राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है। अगला प्रश्न है जो कि क्वेश्चन ऑफ द डे है, जंगल की आग की वजह से खबरों में रही दजको घाटी किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मेघालय या फिर नागालैंड। तो आपको मैं बता दूं दजुक जो है आपको कहीं कहीं दजुक भी दिखेगा, तो दजुको घाटी जो है ये भारत के नागालैंड और मणिपुर राज्य के सीमावर्ती क्षेत्रों में विस्तारित एक घाटी है और यह अपने प्राकृतिक वातावरण और प्राणी वनस्पति विविधता के लिए फेमस है, जाना जाता है। अगर हम बात करते हैं दजुको घाटी की तो ये समुद्र तल से 2542 मीटर की ऊंचाई पे है। ठीक है, कितना? 2542 मीटर की ऊंचाई पे है ये आपका समुद्र तल से। और ये जो घाटी है सुंदर फूलों के लिए प्रसिद्ध है और इस घाटी में दुर्लभ दजोकू लिली भी पाई जाती है जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका नागालैंड। लेकिन आपको कहीं कहीं मणिपुर भी दिख जाएगा क्योंकि मणिपुर और नागालैंड की जो बॉर्डर है वहाँ पे स्थित है। लेकिन यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा आपका नागालैंड।
पहला क्वेश्चन कहता है कि जम्मू कश्मीर व लद्दाख के चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो जैसा कि आप सब जानते हैं 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है और यहाँ पे जो हाई कोर्ट है वो कॉमन है और यहाँ पे जो अभी चीफ जस्टिस बने हैं वो बने हैं जस्टिस पंकज मित्तल और इन्होंने जिसका स्थान लिया है वो थी जस्टिस गीता मित्तल। ये रिटायर हो गई हैं और इनकी सेवानिवृत्ति के बाद ये जो स्थान है जस्टिस पंकज मित्तल ने लिया और ये जो पदभार इन्होंने ग्रहण किया, जो शपथ ली, वो 4 जनवरी 2021 को लिया और इनको जो शपथ दिलाया गया वो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा के द्वारा दिलाया गया। आपको मैं बता दूं कि जस्टिस पंकज मित्तल जो है वो इलाहाबाद हाईकोर्ट में न्यायाधीश थे और उन्होंने जस्टिस गीता मित्तल का स्थान लिया है। आपको पता है कि भारतीय संसद ने 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर राज्य जो थी उसकी राजनीतिक स्थिति में भारी बदलाव करते हुए विधानसभा सहित केंद्र शासित प्रदेश बना दिया था और लद्दाख को भी जम्मू कश्मीर से अलग करके उसे एक अलग केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया था और जो पुनर्गठन है ये 31 अक्टूबर 2019 से प्रभावी हो गया था, है ना। कब से? 31 अक्टूबर 2019 से। इस चीज को आप याद रखिएगा, ठीक है। आपको एनटीपीसी में भी इससे क्वेश्चंस काफी देखने को मिलेंगे। अब देखिए थोड़ी सी चीजें को यहाँ पे हम क्लियर कर लेते हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बारे में। तो जम्मू कश्मीर जो है यहाँ पे दो कैपिटल है। एक कैपिटल जो है वो है श्रीनगर, जो कि मई से अक्टूबर के बीच रहता है, और दूसरा है जम्मू, जो कि नवंबर से अप्रैल के बीच रहता है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम जिलों की संख्या की बात करते हैं जम्मू कश्मीर में, तो यहाँ पे जिलों की संख्या 20 है। उपराज्यपाल जो वर्तमान में है मनोज सिन्हा है। और अगर आपसे पूछा जाए कि पहले उपराज्यपाल कौन थे जम्मू कश्मीर का, तो वो थे, वो कौन थे? वो थे गिरीश चंद्र मुर्मू। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं संसदीय क्षेत्र की, तो राज्यसभा की सीटें यहाँ पे 4 हैं, लोकसभा की सीटें 5 हैं और विधानसभा की सीटें 114 हैं, ठीक है। ये आंकड़ा आपको काफी हेल्प करेगा पेपर में। अगर हम क्षेत्रफल की बात करें जम्मू एंड कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर का जो क्षेत्रफल है वो है बयालीस हजार दो सौ इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। और अगर वर्गमील में देखा जाए तो 16,309 वर्ग मील। अगर यहाँ पे हम अधिकतम ऊंचाई की बात करते हैं तो नून शिखर है, ठीक है। नून शिखर जो है अधिकतम ऊंचाई पे है यहाँ पे, और इसकी अगर ऊंचाई की बात करें तो 7135 मीटर है, और अगर इसे फीट में देखेंगे तो 23,409 फीट होता है। अगर हम निम्नतम यानी कि सबसे कम ऊंचाई वाली बात करें तो चेनाब नदी है, जिसकी दो सौ
मीटर ऊंचाई है, यानी कि 810 फीट ऊंचाई है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा हम लद्दाख के बारे में। तो लद्दाख का जो कैपिटल है वो है आपका लेह। यहाँ पे नंबर ऑफ जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो हैं दो, और वो कौन कौन सा है, लेह और कारगिल। उपराज्यपाल की बात करें तो राधा कृष्ण माथुर यहाँ के उपराज्यपाल हैं और सांसद जो है वो है जमयांग सेरिंग नामग्याल। और आप सबको पता है कि उच्च न्यायालय जो है वो जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय ही है, क्योंकि कॉमन है, है ना। अगर हम क्षेत्रफल की बात करते हैं तो क्षेत्रफल जो है यहाँ का लद्दाख का वो एक लाख छियासठ हजार छः सौ अंठानवे किलोमीटर स्क्वायर है। कितना आप नोट कर सकते हैं, एक लाख छियासठ हजार छः सौ अंठानवे किलोमीटर स्क्वायर है। और अगर आप इसको वर्गमील में देखेंगे तो चौंसठ हजार तीन सौ बासठ वर्गमील हो जाएगा। अधिकतम ऊंचाई की अगर हम बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो है सालतोरा कांगरी, जिसकी ऊंचाई है सैंतालीस सौ बयालीस मीटर और अगर इसे फीट में देखेंगे तो पच्चीस हजार चार सौ फीट हो जाता है। और सबसे कम जो है न्यूनतम ऊंचाई जो है वो है सिंधु नदी। उसमें क्या है, जम्मू एंड कश्मीर में जो है चेनाब है और इसमें सिंधु नदी है जिसकी ऊंचाई है 2550 मीटर यानी कि तिरासी सौ सत्तर फीट। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे बहुत चीज़ों को आपको बारीकी से समझना है कि काराकोरम पर्वतमाला की सालतोरा पर्वतमाला जो है वो उपश्रेणी का सर्वोच्च पर्वत है और ये विश्व में इसका जो स्थान आता है वो आता है इकतीसवां। ठीक है, कितना, थर्टी फर्स्ट। अब यहाँ पे जो चीज़ों को आपको नोट करनी है वो करना है कि यहाँ पे सबसे पहले जो चढ़ाई किया आरोही जिसको कहते हैं वो कौन थे, तो थे आर ए बसीर और दूसरा था ए सैटो और तीसरा वाई ताकामुरा। याद रखिएगा तीन लोगों ने चढ़ाई की थी, R A Basir, A Sato और वाई ताकामुरा। इन तीनों ने सबसे पहले इस पे चढ़ाई की थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि दुनिया की most valuable two wheeler company कौन सी बनी है? तो आपको मैं बता दूं इसका जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा बजाज। भारतीय बहुराष्ट्रीय दोपहिया और तीन पहिया वाहन निर्माता कंपनी है बजाज ऑटो। इसने 1 जनवरी 2021 को बाजार पूंजीकरण जो है 1 लाख करोड़ रुपए क्रॉस कर दिया और उसके बाद ही दुनिया की most valuable two wheeler company बन गई है। आपको मैं बताना चाहूँगा एनएसई यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर बजाज का 2021 के पहले दिन जो शेयर रहा वो चौंतीस सौ उनासी प्रति शेयर रहा और इसी कारण इसका जो बाजार पूंजीकरण है वो एक लाख छः सौ सत्तर करोड़ रुपए से अधिक हो गया और इसी के साथ ये जो है सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई और दुनिया की पहली ऐसी टू व्हीलर कंपनी है जो इस मार्केट कैप के मामले में इस मुकाम को हासिल करने में कामयाब रही है। अगर इसका हम हेडक्वार्टर की बात करते हैं बजाज ऑटो का, तो इसका हेडक्वार्टर है पुणे महाराष्ट्र में और इसके जो एमडी है यानी कि प्रबंध निदेशक जो है वो है राजीव बजाज। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अखिल भारतीय शतरंज संघ का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है?
तो अखिल भारतीय शतरंज संघ का जो नया अध्यक्ष चुना गया है वो चुना गया है संजय कपूर को। ठीक है, आपको मैं बता दूं डॉक्टर संजय कपूर जो है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के अध्यक्ष चुने गए हैं और वे मौजूदा समय में कानपुर क्रिकेट एसोसिएशन के चेयरमैन हैं। ठीक है, ये जो चुनाव हुआ था ये ऑनलाइन हुआ था और इस चुनाव में इन्होंने सर्वाधिक 33 मत, ठीक है, कितना 33 वोट के साथ अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। इससे पहले वह उत्तर प्रदेश चेस फेडरेशन के भी अध्यक्ष रह चुके हैं। और आपको मैं बता दूं इन्होंने जिसे हराया है वो किसे हराया है, चेन्नई के वेंकट रामा राजा को दो मतों से हराया, यानी दो वोट से हराया है। ठीक है, अगर इनकी हम सोच की बात करें, थोड़ा इन्होंने मोटिव अपनी रखी है, तो इन्होंने बताया है कि विश्वनाथन आनंद जैसे खिलाड़ी तैयार करना इनका लक्ष्य रहेगा और क्रिकेट की तर्ज पे शतरंज के टूर्नामेंट आयोजित कराकर बालक और बालिका वर्ग में खिलाड़ियों का रुझान को बढ़ाएंगे और इसमें अच्छे अच्छे खिलाड़ियों को लाएंगे। अखिल भारतीय शतरंज संघ का जो मुख्यालय है वो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम चेन्नई में है और इस संघ की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1951 में। बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आप सब सेशन को एंजॉय कर रहे होंगे तो लाइक करते चलिएगा और अगर आपको कोई फीडबैक देना हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, all India gem and jewellery domestic council यानी कि जे जे सी का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाए गए हैं Ashish Pethe. Gem and jewellery उद्योग की जो राष्ट्रीय शीर्ष संस्था है all India gem and jewellery domestic council, जिसको बोलते हैं जी जे सी, इन्होंने दो साल की अवधि के लिए आशीष पेठे को अध्यक्ष और आप यहाँ पे जो देख रहे हैं सई मेहरा, इनको उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। पेठे जो हैं वो जी जे सी के साथ काफ़ी लंबे समय से जुड़े हुए हैं और अभी वर्तमान में वेस्ट के जोनल चेयरमैन हैं। और साथ ही साथ आपको मैं ये भी बताना चाहूँगा, इस पद को ग्रहण करने के बाद भी वह जो वेस्ट के जोनल चेयरमैन है उसको भी एक कार्यभार के तौर पे संभालते रहेंगे। और ये जो चुनाव प्रक्रिया हुई पूरी तरीके से ई वोटिंग के थ्रू हुई और इसमें जो एक स्वतंत्र व्यक्ति को जो रखा गया था वो मुख्य चुनाव प्राधिकरण द्वारा आयोजित की गई थी। इसमें जो नियुक्ति हुई थी वो जी जे सी के द्वारा ही नियुक्त किया गया था। अगर हम बात करें all India gem and jewellery domestic council के बारे में, तो ये जो है पूरे भारत में रत्नों और गहनों में व्यापार के प्रचार और विकास के लिए एक राष्ट्रीय व्यापार महासंघ के तौर पे जाना जाता है। जी जे सी जो है छः लाख से अधिक हितकारों का प्रतिनिधित्व करता है, जिसमें कि घरेलू रत्न और आभूषण उद्योग के निर्माता, थोक विक्रेता, खुदरा विक्रेता, वितरक, प्रयोगशाला, इन सभी से जो संबंध रखते हैं वो सब सेवाएं इसमें शामिल हैं।
अगर हम All India Gem and Jewellery Domestic Council की हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर जो है वो है आपका मुंबई में, ठीक है। कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र में है। और इस काउंसिल की जो स्थापना हुई थी वो 2005 में हुआ था, ठीक है। और अभी इसके अध्यक्ष कौन है? आशीष पेठे। और उपाध्यक्ष कौन है? सईम मेहरा, ठीक है, क्लियर। चलिए, राष्ट्रीय मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 किस संगठन की स्थापना की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर आयोजित किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? C S I R N P L. आपको मैं बता दूं कि प्रधानमंत्री जो हमारे देश के हैं श्री नरेंद्र मोदी, इनके द्वारा 4 जनवरी 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव का उद्घाटन सत्र को संबोधित किया गया। राष्ट्रीय मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 का जो आयोजन है वो वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला यानी कि C S I R N P L New Delhi द्वारा इसकी स्थापना के 75वें वर्ष को चिन्हित करने के लिए किया गया था। अगर इसका थीम का हम बात करते हैं, इसकी विषय की बात करते हैं इस वर्ष का, तो metrology for the inclusive growth of the nation इसका थीम था। और इस कंक्लेव के दौरान पीएम मोदी ने नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल और भारतीय निदेशक द्रव्य को राष्ट्र को समर्पित किया और राष्ट्रीय पर्यावरण मानक प्रयोगशाला की भी आधारशिला रखी है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कहता है, जो कि क्वेश्चन ऑफ द डे भी है, भारत सरकार के अनुसार अब भारतीय मानक समय कितनी सटीकता के साथ अंतर्राष्ट्रीय मानक समय के अनुरूप हो गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पे जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन आपका सी, तीन नैनो सेकेंड से कम। देखिए नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल भारतीय मानक समय जो है दो दशमलव आठ नैनो सेकेंड की सटीकता के साथ देता है, जो कि तीन नैनो सेकेंड से कम है। भारतीय निदेशक द्रव्य अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए प्रयोगशाला में जांच और मापांकन में सहयोग कर रहा है। और इसी दौरान हमारे देश के जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कहा कि नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल के जरिए भारत अब सेकेंड के अरबवें हिस्से में मापने में सक्षम है, ठीक है। हमारा जो देश है वो सेकेंड के अरबवें हिस्से को भी अब माप सकता है, इसमें सक्षम हो गया है।
पहला क्वेश्चन कहता है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने थाईपुसम त्योहार के अवसर पर सरकारी अवकाश की घोषणा की है? वह कौन सा राज्य है जहां पे थाईपुसम त्योहार के अवसर पर सरकारी अवकाश की घोषणा की गई है? तो वह राज्य है तमिलनाडु। कौन सा है? तमिलनाडु। आपको मैं बताऊं कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने भगवान मुरुग की पूजा के समर्पित जो त्यौहार है थाईपुसम, उसके लिए सार्वजनिक अवकाश घोषित करने का आदेश दिया। तमिलनाडु के अलावा ये जो त्यौहार है पड़ोसी राज्य केरल में मनाया जाता है। इसके साथ साथ श्रीलंका, सिंगापुर, मलेशिया, मॉरिशस और इंडोनेशिया जैसे देशों में भी जहाँ पे तमिल भाषी लोग रहते हैं वहाँ पर मनाया जाता है। और जो तमिल त्यौहार है यह तमिल मास थाई जो कि 14 जनवरी से लेकर 12 फरवरी के बीच में मनाया जाता है और जब पुसम नक्षत्र पूर्णिमा के दिन पड़ता है तो उस दिन ये मनाया जाता है। शैव परंपरा के मुताबिक यह त्यौहार जो है बुराई पर अच्छाई के लिए जीत का प्रतीक है। अगर हम बात करते हैं तमिलनाडु के बारे में तो तमिलनाडु का जो फॉर्मेशन हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था। ठीक है, कैपिटल जो है चेन्नई है। यहाँ पर अगर जिलों की संख्या की बात करते हैं तो 38 है और यहाँ पे गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित और यहाँ पे जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं वो कौन है, के पलानी स्वामी। और अगर हम यहाँ पे लोकसभा की सीटों की संख्या की बात करें तो 39 है, राज्यसभा की सीटें यहाँ पे 18 है और विधानसभा की सीटें यहाँ पे जो है 234 है, 234 है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न कहता है कि यूनिसेफ के अनुसार किस देश में वर्ष 2021 के पहले बच्चे का जन्म हुआ। देखिए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि 2021 का जो पहला दिन हुआ वह कौन से देश में पहले बच्चे ने जन्म लिया। तो आपको मैं बता दूं इसका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा फिजी। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र की बाल संस्था जो है यूनिसेफ, उसके अकॉर्डिंग 9 वर्ष यानी कि नया साल का जो आगाज हुआ उसमें दुनिया भर में 3,71,500 से अधिक बच्चों का जन्म हुआ और इसमें सबसे अधिक जो बच्चों का जन्म हुआ वो हमारे देश भारत में हुआ। यूनिसेफ के अकॉर्डिंग दुनिया भर में नए साल के पहले दिन जो 3,71,504 बच्चों का जो जन्म हुआ उसमें सबसे पहले बच्चे का जो जन्म हुआ फिजी में हुआ और आखिरी बच्चे का जो जन्म हुआ वो अमेरिका में हुआ। ठीक है, 2021 का पहला दिन याद रखिएगा। और यूनिसेफ के अनुसार विश्व भर में जो बच्चों का जन्म हुआ उसमें आधी संख्या 10 देशों में, जैसे कि भारत में उनसठ हज़ार नौ सौ पंचानवे, चीन में पैंतीस हज़ार छः सौ पंद्रह, नाइजीरिया में इक्कीस हज़ार चार सौ उनचालीस, पाकिस्तान में चौदह हज़ार एक सौ इकसठ, इंडोनेशिया में बारह हज़ार तीन सौ छत्तीस, इथोपिया में बारह हज़ार छः, अमेरिका में दस हज़ार तीन सौ बारह, मिस्र में चौरानवे सौ पचपन, बांग्लादेश में बानवे सौ छत्तीस और कांगो गणराज्य में छियासी सौ चालीस बच्चों ने जन्म लिया। और संयुक्त राष्ट्र एजेंसी ने कहा है कि 2021 में डेढ़ करोड़ बच्चों के जन्म का अनुमान है और उनकी जो औसत उम्र होगी वह तकरीबन चौरासी साल होने की संभावना जताई गई है, 84 ईयर होने की संभावना जताई गई है। देखिए यूनिसेफ की अगर हम बात करें तो उसका फुल फॉर्म जो होता है वो होता है United Nation International Children Emergency Fund. ठीक है, इसका हेड क्वार्टर जो है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में है और इसके जो अभी हेड हैं वो कौन है, हेनरीटा एच फोर। और इसका फॉर्मेशन जो हुआ था ये कब फाउंड हुआ था, ग्यारह दिसंबर 1946 को। ठीक है, और इसके फाउंडर्स कौन है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, याद रखिएगा इस चीज को। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा, ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है, किस देश ने लकड़ी के बने उपग्रह को अंतरिक्ष में लॉन्च करने की घोषणा की है? तो ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है और ये जो घोषणा हुआ है वो जापान की तरफ से हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। जापान की सुमितोमो फॉरेस्ट्री कंपनी और क्योटो यूनिवर्सिटी ने अंतरिक्ष में कचरे की समस्या से निपटने के लिए 2023 तक दुनिया का पहला लकड़ी से बना अंतरिक्ष उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है। सुमितोमो फॉरेस्ट्री कंपनी के मुताबिक उन्होंने इसके लिए पेड़ की ग्रोथ और अंतरिक्ष में लकड़ी की सामग्री के उपयोग पर शोध शुरू कर दिया है, यानी रिसर्च शुरू कर दिया है। पहले इस मटेरियल का प्रयोग जो है पृथ्वी के अलग-अलग वातावरण में किया जाएगा और जो उपग्रह हैं उसकी बढ़ती संख्या के कारण अंतरिक्ष में कचरा बढ़ता जा रहा है और उस कचरा को हम कहते हैं स्पेस जंक। क्या कहते हैं? स्पेस जंक, ठीक है। और लकड़ी के सैटेलाइट पृथ्वी के वातावरण में लौटने पर क्या होगा? जल जाएगा और इससे कोई भी हानिकारक पदार्थ नहीं निकलेगा और किसी तरह का मलबा भी धरती पर नहीं गिरेगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के अगर हम बात करें तो उसके अकॉर्डिंग लगभग 6000 उपग्रह पृथ्वी का चक्कर लगा रहा है और उनमें से लगभग 60% जो है बेकार है, यानी कि स्पेस जंक के तौर पे है। रिसर्च फर्म जो है एक यूरो कॉन्सल्ट, इसके अकॉर्डिंग अगले एक दशक में हर साल 990 उपग्रह लॉन्च किए जाएंगे। मतलब क्या है कि 2028 तक अंतरिक्ष की कक्षा में 15,000 उपग्रह हो सकते हैं। एलन मस्क की जो कंपनी है स्पेसएक्स, आपको पता है एलन मस्क कौन है? दुनिया के दूसरे सबसे धनी व्यक्ति हैं जेफ बेजोस के बाद, और इनकी कंपनी जो है स्पेस एक्स, वो अकेले ही 900 से अधिक स्टारलिंक उपग्रह लॉन्च कर चुकी है और वो हजारों और उपग्रह लॉन्च करने की योजना बना रहे हैं। स्पेस जंक जो होता है, ठीक है, स्पेस जंक जो होता है वह 22,300 मील प्रति घंटे की ज़्यादा गति से घूमता है और एक किसी वस्तु से टकराने से काफ़ी नुकसान कर सकता है। अगर हम बात करते हैं जापान का, तो जापान का जो कैपिटल है टोक्यो है। यहाँ पे जो लैंग्वेज बोली जाती है वो जापानीज बोली जाती है। करेंसी यहाँ पे जापानीज येन चलती है और प्राइम मिनिस्टर जो है वो है योशिहिदे सुगा, याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, किस टेक कंपनी के कर्मचारी ने अल्फाबेट वर्कर्स यूनियन नामक एक संघ का गठन किया है? कौन सी वो टेक कंपनी है जिसके कर्मचारियों ने अल्फाबेट वर्कर्स यूनियन नामक एक संघ का गठन किया है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? गूगल। क्या रहेगा? ऑप्शन डी, ठीक है। गूगल की पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट और इसके सात कर्मचारियों ने लेबर यूनियन बनाई है और ये जो कर्मचारी हैं उनकी बेहतर सैलरी, नौकरी और सुविधाओं और अच्छे वर्क कल्चर के लिए काम करेगी और इसमें करीब 226 इंजीनियर जो हैं शामिल हुए हैं। अगर हम गूगल की बात करते हैं तो सीईओ जो है सुंदर पिचाई हैं और कब से हैं? 2 अक्टूबर 2015 से। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को स्थापना इसका हुआ था Menlo Park California United State में और इसके जो फाउंडर हैं लैरी पेज और सर्गे ब्रिन इसके फाउंडर हैं, ठीक है। चल
अगला प्रश्न है, पूर्वोत्तर का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल किस स्थान पर स्थित है?
तो ये कहाँ पे है आप सब भी गेस कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर जो रहेगा वो रहेगा शिलोंग। ठीक है, आपको मैं बता दूं कि Assam rifles public school Shillong जो है वो पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल बना है और केंद्रीय युवा कार्यक्रम और खेल मंत्री जो हैं श्री किरेन रिजिजू, इनके द्वारा असम राइफल्स पब्लिक स्कूल को एक खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल के रूप में शुभारंभ इनके द्वारा किया गया। अगर हम बात करते हैं शिलोंग का, तो आप सबको पता है शिलोंग जो है वो मेघालय का कैपिटल है और सबसे बड़ा शहर भी शिलोंग है मेघालय का। यहाँ पर अगर हम जिलों की संख्या की बात करते हैं मेघालय का तो ग्यारह है और यहाँ पे गवर्नर है सत्यपाल मलिक और सीएम है कोनार्ड संगमा। अगर हम यहाँ पे लोकसभा की सीटों की संख्या की बात करते हैं तो दो है, राज्यसभा की सीट यहाँ पर एक है और यहाँ पे जो विधानसभा की सीट है वो है साठ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है फसाई ने तेल और वसा में ट्रांस फैटी एसिड की मात्रा को कम कर दिया है, तो भाई कितना कर दिया है? तो आपको मैं बता दूं जो किया गया है, सबसे पहले उससे पहले हम जानते हैं कि फसाई है क्या। तो फसाई को हम कहते हैं भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण, यानी food safety and standard authority of India. इसने खाद्य सुरक्षा और मानक बिक्री पर निषेध और प्रतिबंध विनिमय 2011 में संशोधन करते हुए तेल और वसा में ट्रांस फैटी एसिड टीएफए की जो मात्रा है वर्तमान में जो पाँच प्रतिशत था उसको अब 2021 के लिए तीन प्रतिशत और 2022 तक दो प्रतिशत रखा है। यानी यहाँ पे जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, तीन प्रतिशत और दो प्रतिशत। यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। ठीक है, आपको मैं बता दूं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसके अकॉर्डिंग औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैटी एसिड के सेवन से विश्व स्तर पर प्रत्येक वर्ष लगभग पाँच दशमलव चार लाख मौतें होती हैं। फसाई के जो ये नियम है ऐसे वक्त आया है जब अभी लोग कोविड से बहुत ज़्यादा संक्रमित हुए हैं और उनकी जो हार्ट है वो कमज़ोर हो रही है और ट्रांस फैट के सेवन से हृदय रोगों का खतरा जो है बढ़ जाता है और एनसीडी के कारण होने वाले जो अधिकांश मौतें हैं वह हृदय रोगों के कारण ही होती है। आपको मैं बता दूं कि इससे पहले 2011 में भारत ने पहली बार एक विनिमय पारित किया जिसके तहत तेल और वसा में टीएफए यानी कि ट्रांस फैटी एसिड की जो लिमिट है वो दस फीसदी निर्धारित की थी और 2015 में इसे घटाकर पाँच परसेंट कर दिया गया, लेकिन अब 2021 में तीन और 2022 में दो प्रतिशत रखा गया है। आपको मैं बताऊं कि कृत्रिम टीएफए तब बनता है, आर्टिफिशियल ट्रांस फैटी एसिड तब बनता है जब शुद्ध घी या फिर मक्खन के समान फैट वसा के उत्पादन में तेल के साथ हाइड्रोजन की प्रतिक्रिया कराई जाती है। और ट्रांस फैटी एसिड जो होता है वो बहुत ही हानिकारक होता है, जो कि हमारे शरीर के अन्य आहार घटक की तुलना में अत्यधिक प्रतिकूल प्रभाव डालता है। ठीक है, अगर हम फसाई की बात करें तो फसाई का जो फॉर्मेशन हुआ था वो 2011 में हुआ था अगस्त के महीने में, और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली और इसके जो अभी एजेंसी एग्जीक्यूटिव हैं वो रीता तेवतिया हैं, यानी कि चेयरपर्सन है।
पहला क्वेश्चन है कि दुनिया के सबसे अमीर शख्स कौन बने हैं? आपको पता है दुनिया के सबसे अमीर शख्स जो थे वो थे जेफ बेजोस, लेकिन ये अब बदल चुके हैं और जो अब दुनिया के सबसे अमीर शख्स बने हैं वो बने हैं एलन मस्क। ठीक है, टेस्ला और स्पेस एक्स के जो संस्थापक हैं एलन मस्क, ये दुनिया के सबसे बड़े अमीर शख्स बन गए हैं। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अकॉर्डिंग मस्क की जो नेटवर्थ है वह गुरुवार को यानी 7 जनवरी को 188 यानी 188.5 अरब डॉलर पहुंच गई, जो कि जेफ बेजोस से 1.5 अरब डॉलर ज्यादा है। और गुरुवार को ही यानी कि 7 जनवरी को ही टेस्ला के शेयर में 4.8% की उछाल आई और मस्क की जो नेटवर्थ है उसमें इजाफा हुआ। और इसके पहले यानी कि 6 तारीख को 184.5 अरब डॉलर तक पहुंच गया था। ठीक है, और ये 4.8 जो उछाल आया उसके बाद ये दुनिया के सबसे अमीर शख्स बन गए। और 2017 से नंबर 1 पे कौन थे? जेफ बेजोस, अमेजॉन के सीईओ, है ना। आपको मैं बताऊं कि एलन मस्क जो है नवंबर 2020 में ही बिल गेट्स को पीछे छोड़ते हुए दुनिया के दूसरे सबसे अमीर शख्स बने थे। और उस वक्त उनके पास जो कुल संपत्ति उनकी थी, जो नेटवर्थ थी, वो था 128 अरब डॉलर। और पिछले 12 महीने में एलन मस्क की संपत्ति जो है वो 150 अरब डॉलर यानी कि करीब 11 लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा इजाफा किया है। मस्क की जो संपत्ति है इतनी जोरदार जो इजाफा हुआ, इसका कारण है कि उनकी कंपनी टेस्ला के शेयर में जबरदस्त तेजी आई और कंपनी को हो रहे जो लगातार प्रॉफिट हो रहे हैं उसमें S and P 500 index में भी शामिल होने के बाद उनकी जो 2020 में टेस्ला के शेयर्स हैं वो 743 यानी कि 743 फीसदी तक बढ़े हैं। आपको मैं बता दूं कि पिछले साल कंपनी ने 5 लाख इलेक्ट्रिक कारों का उत्पादन और डिलीवरी भी किया। तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा आपका एलन मस्क रहेगा। पहले स्थान पे एलन मस्क हो गए, दूसरे स्थान पे जेफ बेजोस और तीसरे स्थान पे बिल गेट्स। याद रखिएगा दुनिया के सबसे अमीर शख्स बन गए हैं एलन मस्क, दूसरे स्थान पे जेफ बेजोस और तीसरे स्थान पे है बिल गेट्स। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है किस सरकारी संगठन ने रेड मीट मैनुअल से हलाल शब्द को हटा दिया है?
तो आपको मैं बता दूं कि केंद्र सरकार ने रेड मीट मैनुअल से हलाल शब्द को हटाया है। तो यहाँ पे जिसको ये आदेश दिया गया वो दिया गया एपीडा को। ठीक है, आपको मैं बता दूं एपीडा यानी agriculture and processed food product export development authority जो है, जिसकी स्थापना हुई थी तेरह फरवरी उन्नीस सौ छियासी को, इसने एक दिशा निर्देश जारी किया और ये जो दिशा निर्देश जारी किया गया उसके पीछे कारण है कि हिंदू राइट और जो सिख संगठन थे उन्होंने हलाल सर्टिफिकेशन के बाद और उसके खिलाफ एक ऑनलाइन अभियान चलाया था और उसी के मद्देनजर इसको दिशा निर्देश जारी किया गया। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत ये आता है एपेडा, यानी एग्री एक्सपोर्ट का जो निगरानी करता है। और पहले जो रेड मीट मैनुअल था उसमें इस्लामी देशों की ज़रूरतों को देखते हुए ये लिखा जाता था कि जानवरों को हलाल प्रक्रिया के तहत यानी कि जबह करके मारा गया है और ये काफ़ी एक्सपोर्ट करने में हेल्प मिलती थी जहाँ पे इस्लामी कंट्री है। हलाल का मतलब है कि जानवर की जो गर्दन है वो एक तेज धार वाले चाकू से रेत कर काटा जाता था, ठीक है। और इसके बाद सांस वाली जो नली है कटने के कुछ देर बाद जानवर की जान चली जाती थी। और मुस्लिम मान्यता के अकॉर्डिंग ये जो हलाल होने वाले जो जानवर है उनके सामने कोई दूसरा जानवर नहीं ले जाना चाहिए और एक जानवर हलाल करने के बाद ही वहाँ दूसरा जानवर को ले जाना चाहिए, ऐसा मुस्लिम मान्यता है। और वहीं अगर आप देखते हैं कहीं कहीं झटका मीट, तो झटका का मतलब है कि बिजली से झटके से ये शब्द आया है। इसमें जानवर को काटने से पहले इलेक्ट्रिक शॉक देकर उसके दिमाग को सुन कर दिया जाता है ताकि वो ज़्यादा संघर्ष ना कर सके और उसी अचेत अवस्था में उस पर झटके से एक जोरदार हथियार से उसका जो सिर है उसको अलग कर दिया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि किस संस्थान ने स्वस्थ वायु नामक वेंटिलेटर विकसित किया है? तो आप सबको पता है किसके द्वारा किया गया है। तो ये जो किया गया है वो किया है C S I R N P L. ठीक है, बेंगलुरु स्थित वैज्ञानिक एवं औद्योगिकी अनुसंधान परिषद यानी सी एस I R जो है उसकी नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरी के साइंटिस्ट ने कोरोना मरीज के इलाज के लिए एक नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर वीवैप, जो कि आप यहाँ पे इमेज में देख भी पा रहे हैं, इसको विकसित किया और वैज्ञानिकों ने वेंटिलेटर को रिकॉर्ड 36 दिनों के भीतर तैयार किया। इस वेंटिलेटर का नाम जो है वो क्या रखा गया? स्वस्थ वायु रखा गया। अगर हम बात करें नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज की यानी एन पी एल की, तो इसकी जो स्थापना हुई थी वह कहाँ पे हुई थी? सी एस I R है ना, council of scientific and industrial research जो दिल्ली है वहाँ पे स्थापित हुई थी 1959 में। याद रखिए कब हुआ था? 1959 में। लेकिन 1960 यानी 1960 में इसका जो हेड क्वार्टर है वो कहाँ पे मूव कर दिया गया? बेंगलुरु में।
ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए इसकी स्थापना कब हुई तो एक जून उन्नीस सौ उनसठ, ठीक है, लेकिन इसका हेडक्वार्टर दिल्ली से जो बेंगलोर ट्रांसफर किया गया, बेंगलुरु जो ट्रांसफर किया गया वो 1960 में किया गया। ठीक है, इसके जो डायरेक्टर हैं वो हैं जितेंद्र जे जाधव, याद रखिएगा कौन है इसके डायरेक्टर, जितेंद्र जे जाधव। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में समाचार में रही सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट किससे संबंधित है? तो ये किससे संबंधित है? तो ये जो संबंधित है वो है आपका तीन हाईवे कॉरिडोर नहीं, बल्कि ये जो है आपका नया संसद परिसर से ये क्या है, संबंधित है। आपको मैं बता दूं सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है इसके तहत राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक फैले राजपथ पर पड़ने वाली जो सरकारी भवन है उसका पुनर्निर्माण और पुनरुद्धार किया जाना है। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत नया त्रिकोणीय संसद भवन, कॉमन केंद्रीय सचिवालय और तीन किलोमीटर लंबे जो राजपथ है उसको रीडेवलप किया जाएगा। सेंट्रल विस्टा जो है वो राजपथ के दोनों तरफ के इलाके को कहा जाता है। राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट के करीब प्रिंसेस पार्क का इलाका इसके अंतर्गत आता है। सेंट्रल विस्टा के तहत राष्ट्रपति भवन, संसद, नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, उपराष्ट्रपति का घर, ये सभी आते हैं। ठीक है, और आपको मैं बता दूं कि ये जो है इसका जो निर्माण होना है, ठीक है, इसको पूरा री इनोवेट करना है, ये योजना को हम कहते हैं सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा आपका, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, भारत से मोरिंगा पाउडर की पहली खेप किस देश को निर्यात की गई? देखिए मोरिंगा आप सब जानते हैं हर गांव में होता है, जंगलों में विकसित ज़्यादा होता है, जिसको हम सहजन के तौर पर भी जानते हैं, है ना। तो वाणिज्य मंत्रालय ने मोरिंगा पाउडर की जो बढ़ती वैश्विक मांग है और इसके जो पोषण गुण है उसको ध्यान में रखते हुए इसका निर्यात शुरू किया है और हवाई खेप के माध्यम से दो टन जैविक प्रमाणित मोरिंगा पाउडर जो है वह यूएसए यानी संयुक्त राज्य अमेरिका को भेजा गया है। अगर हम मोरिंगा की बात करें तो इसका वनस्पतिक जो नाम है वो है मोरिंगा ओलिफेरा और इसे सहजन, डोमेस्टिक, हॉर्स रेडिश, ठीक है, बेन ऑयल या बेंजोलीव टी के नाम से भी इसको जाना जाता है। भारत जो है मोरिंगा पाउडर का सबसे बड़ा उत्पादक है, इस चीज़ को आप नोट कर लीजिएगा। मोरिंगा जो है जंगलों में तेजी से विकसित होने वाला सूखा प्रतिरोधी पेड़ है जो भारतीय मूल में मोरिंगसेई परिवार से समृद्ध है और संबंध रखता है। साथ ही साथ ये आपको मध्य अमेरिका और कैरेबियाई देश जो है, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी देशों में जैसे कि अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और ओसेनिया में भी ये पाया जाता है, वहाँ पे भी इसकी खेती की जाती है।
अब देखिए यहाँ इंडिया की बात करते हैं तो तेलंगाना स्थित मेडिकोंडा न्यूट्रिएंट्स जो है वहाँ मोरिंगा निर्यात गतिविधि को योजनाबद्ध तरीके से शुरू करने का समर्थन किया गया है और इस कंपनी के पास जो है 240 हेक्टेयर में मोरिंगा बागान है। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कहता है कि किसे दूसरी बार अमेरिकी संसद प्रतिनिधि सभा का स्पीकर नियुक्त किया गया है? तो एक इसे किया गया है नैन्सी पेलोसी को। ठीक है, डेमोक्रेटिक पार्टी की नैन्सी पेलोसी को कड़े मुकाबले में अमेरिकी प्रतिनिधि सभा का चौथी बार स्पीकर चुन लिया गया है। नैन्सी पेलोसी ने 216 वोट हासिल किए। आपको मैं बताऊं कि पेलोसी 2007 में पहली बार हाउस स्पीकर चुनी गई थी और इस पद पर चुने जाने वाली वो पहली महिला हैं और साथ ही साथ स्पीकर अमेरिकी सदन का राजनीतिक और संसदीय नेता होता है। याद रखिएगा, स्पीकर अमेरिकी सदन का राजनीतिक और संसदीय नेता होता है और ये पहली महिला है जो कि इस पद पे काबिज हुई थी 2007 में। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा आपका ऑप्शन सी। और याद रखिएगा 20 जनवरी को जो बाइडेन जो है वो अमेरिका के राष्ट्रपति की शपथ लेंगे। अगला प्रश्न कहता है कि किस राज्य सरकार ने किसान सूर्योदय योजना लागू की है? तो ये किया गया है गुजरात के द्वारा। ठीक है, गुजरात सरकार ने सिंचाई के लिए दिन के समय बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित करने के मकसद से किसान सूर्योदय योजना की शुरुआत की है। इसके तहत किसान को सुबह पाँच बजे से रात के नौ बजे तक बिजली की सप्लाई किए जाने का प्रावधान है और राज्य सरकार ने 2023 तक इस योजना के तहत जो पारेषण अवसंरचना स्थापित है उसको करने के लिए पैंतीस सौ करोड़ रुपए का बजट आवंटित किया है। अगर हम गुजरात की बात करते हैं तो गुजरात का जो कैपिटल आप सब जानते हैं कहाँ है, गांधीनगर है। सबसे बड़ा जो शहर है अहमदाबाद है। और अगर हम जिलों की संख्या की बात करते हैं तो 33 है और इसका गठन हुआ था 1 मई 1960 को। ठीक है, राज्यपाल जो वर्तमान में है वो है आपके आचार्य देवव्रत और मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी। विधानसभा की सीटों की संख्या की बात करें तो एक सौ बयासी है, लोकसभा की सीट यहाँ पे 26 है, राज्यसभा की सीट यहाँ पे 11 है। ठीक है, दुनिया के सबसे अमीर शख्स जो हैं वो चेंज हो चुके हैं और ये बन गए हैं एलन मस्क। पहले कौन थे? जेफ बेजोस थे, लेकिन अब जेफ बेजोस जो है दूसरे स्थान पर पहुंच गए हैं और एलन मस्क जो कि टेस्ला के फाउंडर और सीईओ हैं ये पहले स्थान पे आ गए हैं। दूसरे स्थान पे जेफ बेजोस और तीसरे स्थान पे बिल गेट्स। तो ये रहा हमारे विश्व के पहले जो शख्स बन गए हैं जो कि अमीर शख्स के तौर पे उभर कर आए हैं वो है एलन मस्क। ठीक है, चलिए बात करते हैं आज का पहला क्वेश्चन का। तो पहला क्वेश्चन है, फाइटोरिड तकनीक जो हाल ही में खबरों में थी वह क्या है? तो यह अपशिष्ट जल उपचार तकनीक। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका बी जो है सही रहेगा। और आपको मैं बता दूं कि डॉक्टर हर्षवर्धन ने पुणे के राष्ट्रीय रसायन प्रयोगशाला यानी एनसीएल में स्थित Phytorid technology sewage treatment plant का उद्घाटन किया और इसका जो विकास है वो आपका नीरी यानी राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर और एनसीएल द्वारा किया गया। ये जो सीवेज ट्रीटमेंट जो है ये पर्यावरण अनुकूल है और एक कुशल तकनीक है। इसको नीरी नागपुर द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पेटेंट करवाया गया है, जो कि 10 वर्ष से अधिक समय से निरंतर संचालन और सफल प्रदर्शन के साथ सीवेज ट्रीटमेंट सिस्टम के रूप में मौजूद है। आपको हम बता दूं कि इसका जो सिद्धांत है और कार्य पद्धति है उसके बारे में थोड़ा कि फाइटोरिड अपशिष्ट जल की सफाई की एक भरोसेमंद और स्वधारणी यानी कि सेल्फ सस्टेनेबल तकनीक है जो प्राकृतिक आर्द्र भूमि के सिद्धांत पर कार्य करती है और इस प्रकार यह एक उपसतह मिश्रित प्रवाह निर्मित आर्द्र भूमि प्रणाली है। ये जो तकनीक है ये कुछ विशिष्ट पौधे का उपयोग करती है जो कि अपशिष्ट पानी से पोषक तत्वों को सीधे अवशोषित कर सकते हैं, परंतु उन्हें मिट्टी की आवश्यकता नहीं होती है। ये पौधे जो होते हैं पोषक तत्वों के सिंकर और रिमूवर, ठीक है, के रूप में कार्य करते हैं। इससे हमें क्या बेनिफिट होगा? तो आपको मैं बताऊं कि पारंपरिक प्रक्रियाओं की तुलना में प्राकृतिक प्रणाली पर आधारित जो अवशिष्ट जल शोधन है यह फाइटोरिड तकनीक शून्य ऊर्जा और शून्य संचालन एवं रख रखाव की खूबियों से सुसज्जित है, ठीक है, लैस है। और फाइटोरिड तकनीक सफाई की एक प्राकृतिक पद्धति है जिसके द्वारा शोधित किए गए जल को पेयजल समेत विभिन्न प्रयोजनों में हम उपयोग कर सकते हैं। और आपको इससे जो आगे फ्यूचर में जो हमें बेनिफिट मिलेगा वो जल संकट की चुनौती से निपटने में सहायता मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर आपका ऑप्शन बी रहेगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि की रक्षा के लिए बनाई गई जो समिति है उसके अध्यक्ष कौन है? तो लद्दाख की भाषा, संस्कृति और भूमि के संरक्षण से संबंधित जो मुद्दे हैं उसको उचित समाधान ढूंढने के लिए गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी के नेतृत्व में एक समिति का गठन किया गया। ठीक है, तो यहाँ पे अध्यक्ष जो है वो है जी किशन रेड्डी और ये कौन है? गृह राज्य मंत्री हैं। अगर हम लद्दाख की बात करें तो लद्दाख का जो कैपिटल है आप सबको पता है लेह है, लेकिन ये केंद्र शासित प्रदेश के तौर पे 31 अक्टूबर 2019 को अपनी पहचान बनाया। ठीक है, जम्मू एंड जम्मू एंड कश्मीर से अलग होकर। यहाँ पे अगर हम जिलों की संख्या की बात करते हैं तो दो है और वो है लेह और कारगिल। उपराज्यपाल जो है वो है राधा कृष्ण माथुर। यहाँ पे सांसद हैं जमयांग सेरिंग नामग्याल। उच्च न्यायालय जो है जम्मू और कश्मीर और लद्दाख का कॉमन है। ठीक है, अगर हम क्षेत्रफल की बात करते हैं तो एक लाख छियासठ हजार छह सौ अंठानवे किलोमीटर स्क्वायर है और अगर वर्ग में देखेंगे तो चौंसठ हजार तीन सौ बासठ। ठीक है, अधिकतम ऊंचाई यहाँ पे जो है सालतोरो कांगरी, इसकी ऊंचाई है सतहत्तर सौ बयालीस मीटर और फीट में अगर देखते हैं तो पच्चीस हजार चार सौ फीट। और न्यूनतम ऊंचाई जो है वो सिंधु नदी की है पच्चीस सौ पचास मीटर और फीट में अगर देखेंगे तो तिरासी सौ सत्तर फीट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, किस वर्ष भारत में एवियन इन्फ्लुएंजा का पहला प्रकोप जो है अधिसूचित किया गया था? तो ये जो किया गया था 2006 में किया गया था, ठीक है। आपको हम बताऊं कि अभी जो हाल में देखने को मिला कि केरल में, साथ ही साथ राजस्थान में आपको H five N eight avian influenza virus के संक्रमण पाए गए हैं। हरियाणा में इकहत्तर सौ ग्यारह घरेलू पक्षी, मध्य प्रदेश में डेढ़ सौ जंगली पक्षी, गुजरात में दस कौवे और हिमाचल प्रदेश में तीन सौ छत्तीस प्रवासी पक्षियों की असामान्य मृत्यु हो गई है। और हरियाणा में पिछले 25 दिनों में बरवाला, पंचकुला में कुल चार लाख तीस हजार दो सौ सड़सठ पक्षियों की मौत हुई है, जो कि आंकड़ा आया है। एवियन इन्फ्लुएंजा जो है ये वायरस सदियों से पूरी दुनिया में मौजूद है और पिछली शताब्दी में इसे चार बड़े प्रकोप दर्ज हुए हैं। देखिए भारत में ये जो आया पहला वो 2006 में अधिसूचित किया गया था और भारत में मनुष्यों में अभी तक इसका संक्रमण का पता नहीं चला, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा ए सी, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा आप ऑप्शन सही कर लेंगे, ए बी सी डी है तो सी आपका यहाँ पे 2006 जो है सही रहेगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है कि 2021 में भारतीय मूल के अधिवक्ता विजय शंकर किस देश की कोर्ट में एसोसिएट जज नामित हुए हैं? तो ये जो हुए हैं वो हुए हैं अमेरिका में, ठीक है। तो यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा ऑप्शन सी। आपको मैं बता दूं कि वर्तमान में जो अभी राष्ट्रपति हैं अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप, क्योंकि इनको हस्त-, अपना सत्ता हस्तांतरण करना है जो बाइडेन को, और जो बाइडेन जो है 20 जनवरी को शपथ लेंगे अमेरिका के राष्ट्रपति के तौर पे। तो अभी वर्तमान में जो है उनके द्वारा, डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा भारतीय अमेरिकी अधिवक्ता विजय शंकर को District of Columbia Court of Appeals का एसोसिएट जज नामित किया गया और उनको इस पद पर 15 वर्ष की अवधि के लिए नामित किया गया। वर्तमान में विजय शंकर जो हैं वो न्याय विभाग के आपराधिक प्रभाग में वरिष्ठ अभियोग वकील और अपीलीय अनुभाग के उप प्रमुख के पद पर कार्य कर रहे हैं। वर्ष 2012 में न्याय विभाग में नियुक्ति के पूर्व वह वाशिंगटन डीसी में निजी प्रैक्टिस कर रहे थे, ठीक है। और अगर इस सीनेट की मुहर लग जाती है तो वह जॉन आर फिशर का स्थान लेंगे, ठीक है। आपको मैं बता दूं एक चीज कि District of Columbia Court of Appeals जो है वाशिंगटन डीसी के लिए सर्वोच्च अदालत है और वाशिंगटन डीसी जो है आपको पता है कि अमेरिका का कैपिटल है, ठीक है, और करेंसी चलता है यूएसडी। अगला प्रश्न है कि 450 किलोमीटर लंबी कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन किसके द्वारा बनाई गई है? तो ये जो बनाया गया है इतनी लंबी पाइपलाइन वो बनाया गया है गेल के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही रहेगा। और 450 किलोमीटर लंबी जो पाइपलाइन है गेल ने बनाई है और इसकी परिवहन क्षमता जो है प्रतिदिन 12 million metric ton standard cubic metre है। अगर हम गेल के बारे में बात करते हैं तो इसकी स्थापना हुई थी अगस्त 1984 में, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर जो है न्यू दिल्ली में है और इसके जो सीईओ हैं श्री मनोज जैन हैं, जो कि 14 फरवरी 2020 से इस पद पे हैं। अगर हम यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इसमें शेयर की बात करते हैं तो 52.1% शेयर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इसमें, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कहता है किस संगठन ने एम के टू बायोडाइजेस्टर विकसित किया है? तो ये जो किया है वो डीआरडीओ ने किया। किसने किया है? डीआरडीओ ने। मेट्रो रेल में डीआरडीओ बायोडाइजेस्टर एम के टू तकनीक रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने महा मेट्रो के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करके किया है। Maha metro Maharashtra metro rail corporation है और ये भारत सरकार और महाराष्ट्र सरकार की एक संयुक्त उद्यम कंपनी है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं डीआरडीओ के बारे में तो डीआरडीओ की जो स्थापना हुई थी 1958 में हुआ था। इसका हेड क्वार्टर जो है न्यू दिल्ली में, ठीक है। इसके सब्सिडरी जो है गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट और एयरक्राफ्ट जो डिजाइन किया गया है डीआरडीओ के द्वारा वो है अवतार, डीआरडीओ लक्ष्य और डीआरडीओ निशांत, ठीक है। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं यानी चेयरमैन जो है वो हैं जी सतीश रेड्डी। याद रखिएगा जी सतीश रेड्डी जो हैं डीआरडीओ के प्रेसिडेंट हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है केंद्र सरकार ने वित्त वर्ष 2020-21 में जीडीपी की विकास दर निम्न में से कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये जो लगाया गया है वो लगाया गया 7.7% का। जो केंद्र सरकार है इसने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए देश की आर्थिक विकास दर यानी कि जीडीपी का जो अनुमान लगाया है, जो आंकड़ा जारी किया है, उसमें बताया गया कि 7.7 रहने की आशंका है। केंद्रीय सांख्यिकी विभाग के द्वारा 2020-21 के लिए अनुमानित जीडीपी 7.7 रहेगा और 2019-20 में जो देश का जीडीपी रहा था वो 4.2% रहा था, ठीक है। चल अगला प्रश्न है, हेमा कोहली ने निम्न में से किस राज्य के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ लिया है? तो हेमा कोहली जो है तेलंगाना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली हैं। तेलंगाना के राज्यपाल डॉक्टर तमिलसाई साउंडराजन ने हैदराबाद के राजभवन में आयोजित एक समारोह में उन्हें शपथ दिलाई और जस्टिस कोहली जो है इनकी नियुक्ति के साथ ही तेलंगाना हाईकोर्ट को अपना पहला महिला मुख्य न्यायाधीश मिला है। साथ ही साथ अभी जो हमारे देश में 25 हाईकोर्ट है उसमें वह अकेली महिला मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं चीफ मिनिस्टर के तो के चंद्रशेखर राव हैं, ठीक है। और कैपिटल है तेलंगाना का हैदराबाद। 2014 में इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई है, किससे? आपका आंध्र प्रदेश से अलग होकर। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न कहता है प्रवासी भारतीय दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 9 जनवरी को, यानी कि आज ही, ठीक है। प्रवासी भारतीय दिवस प्रतिवर्ष 9 जनवरी को मनाया जाता है और इसका उद्देश्य जो है वो है उन प्रवासी भारतीयों को मान्यता देना जिन्होंने भारत के विकास में योगदान दिया है। प्रवासी भारतीय दिवस पहली बार 2003 में मनाया गया था और आपको मैं बताऊं कि प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 को ही दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे।
और महात्मा गांधी को सबसे महान प्रवासी माना जाता है, जिन्होंने केवल भारत के स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया, बल्कि भारतीयों के जीवन को हमेशा के लिए बदल दिया। ठीक है, तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा आपका डी, 9 जनवरी। और क्यों मनाते हैं हम सब? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को ही गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से हमारा देश भारत वापस किए थे, अपने देश वापस आए थे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के विकास के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो ये कितना दिया गया भाई? तो अट्ठाईस हजार चार सौ करोड़ रुपए। ठीक है, तो यहाँ पे सही ऑप्शन रहेगा ऑप्शन सी। केंद्र सरकार के द्वारा जम्मू कश्मीर जो कि क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है, उसके विकास के लिए अट्ठाईस हजार चार सौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। और ये जो योजना है जम्मू कश्मीर के नए निवेश, पर्याप्त विस्तार और मौजूदा उद्योग को प्रोत्साहित करने के लिए दिया गया है। सरकार का कहना है कि जम्मू कश्मीर में पहली बार कोई औद्योगिक योजना ब्लॉक स्तर पर जा रही है और ये योजना जो है साल दो हज़ार सैंतीस तक के लिए है। और ये योजना की जो अभी अलॉटमेंट हुई है वो अट्ठाईस हज़ार चार सौ रुपये हुई। कितनी की योजना है? अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ की। ठीक है, अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर की तो केंद्र शासित प्रदेश के तौर पे इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को मान्यता मिला। इसका कैपिटल जो है श्रीनगर है, जो कि मई से अक्टूबर तक रहता है, और जम्मू जो कैपिटल जाती है वो नवंबर से अप्रैल तक के लिए जाती है। जिलों की संख्या की बात करते हैं तो यहाँ पे बीस जिले हैं। उपराज्यपाल जो हैं वो है मनोज सिन्हा, लेकिन पहले यहाँ के जो उपराज्यपाल थे वो थे गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, यहाँ पे अगर हम विधानसभा की सीटों की संख्या की बात करते हैं तो एक सौ चौदह सीटें हैं, लेकिन अभी फिलहाल यहाँ पे चुनाव नहीं हुआ है। संसदीय क्षेत्र की अगर हम बात करें तो यहाँ पे राज्यसभा की सीट चार है, लोकसभा की पाँच है, और उच्च न्यायालय जो है वो जम्मू और कश्मीर उच्च न्यायालय जो है कॉमन है लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर के लिए। ठीक है, यहाँ पे अगर क्षेत्रफल देखते हैं तो बयालीस हज़ार दो सौ इकतालीस किलोमीटर स्क्वायर है, और अगर वर्ग मील देखेंगे तो सोलह हज़ार तीन सौ नौ। अधिकतम ऊंचाई नून शिखर का है इकहत्तर सौ पैंतीस मीटर, और फीट में देखेंगे तो तेईस हज़ार चार सौ नौ फीट। और सबसे कम ऊंचाई चुनाब नदी की है जो कि दो सौ सैंतालीस मीटर है, यानी कि आठ सौ दस फीट। तो उम्मीद करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। तो आप दबाकर वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ही जाइएगा। Thanks for watching, have a nice day.